हलो माई डियर स्टूडेंस जितने भी स्टूडेंस गैडपी और डीबीट के लिए प्रिपेर कर रहे हैं उन लोगों के लिए इंपॉर्टन इंफरमेशन है कि आपका जो आड्मिट कार्ड है वो आउट हो चुका है और अड्मिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है आप इसके त्रू से डाउनलोड कर सकते हैं जो आपका एक्जाम है यह होने वाला है 13th of May को तो आज 11th of May हैं जल्दी से अपना अड्मिट कार्ड डाउनलोड कर लिजे इसके साथ भी यहाँ पर कुछ अड्वाइज जो नोट्स दिये हुए हैं यह मैं आपको एक बार पढ़तर बता देती हूँ कि यह जो अड्मिट कार्ड इशू हुआ है यह प्रोविशनरी to the candidates हुआ है और इसके बिना उन लोगों की eligibility to appear in the exam नहीं होगी आपको एट्मिट कार्ड जो है यह पोस्ट के द्वारा नहीं घर पे बेचा जाएगा आपको electronically download करना पड़ेगा Candidate must not multilate the admit card or change any entry meet thereon आपको admit card में जो भी information है वही use करना है कुछ भी change नहीं होगा Issue of admit card however will not necessarily mean acceptance of eligibility which shall be further scrutinized as subsequent stages of the admission procedure Admit card आने का मतलब यह नहीं है कि आपने सारी eligibility fulfill कर ली इसके बाद भी बहुत सारी stages पे आपकी eligibility check की जाएगी Candidates are advised to preserve a copy of their admit card and keep it in a good condition for future reference और यहाँ पर admit card जो है वो आपको discard नहीं कर देना है exam के बाद आपको अपना admit card समाल के रखना है और इस admit card को आपको बात में भी reproduce करना पड़ सकता है ठीक है तो यहाँ पर मैंने आपको जो admit card की information थी वो दे दी है यहाँ पर अगर in very rare case आपको कोई query होती है तो एक contact number दिया हुआ है एक यहाँ पर आपको email address दिया हुआ है आप दोनों पर ही अपनी query पोस्ट कर सकते हैं और जो इनकी official website है NDA की वो भी कहा जा रहा है कि आपको visit करना चाहिए ताकि आपको recent updates मिलते रहे हाला कि we will try to keep you updated regarding all the things जो भी उनकी तरफ से आता है so for now आपको यह करना है कि यहाँ पर जो link दी हुए है उस link के तुरू आप admit card को download कर दीजे so I hope अभी तक सब लोगों की preparation बहुत अच्छे से हो गई होगी so best of luck for your exam and go and download the admin card thank you